नमस्कार दोस्तों अक्सर बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि सर हमें पतले दुबले पिछके गालों को फुलाने का कोई तरीका बताओ पिछके गालों को धसी आखों को ठीक करने का चेहरे को खुबसूरत बनाने का चेहरे को भरा पुरा बनाने का कोई उपाय बताओ तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को बिल्कुल नैचुरल पॉस्टिक घरेलो नुस्का बताओंगा जिसके सेवन से आपके पतले दुबले पिछके गाल जो हैं वो भरने लगेंगे आपके धसी आखे ठीक होने लगेंगी और आपका चेहरा सुडॉल भरा पुरा और खुबसूरत लगेगा दोस्तों अगर आपका चेहरा अच्छा है आपके चेहरी की बनावट अच्छी है लेकिन अगर आपके गाल पिछके हुए हैं आँखे धसी हुई है कहने का मतलब आपका चेहरा भरा पुरा नहीं है तो आपका चेहरा अच्छा नहीं लगता खुबसूरत नहीं लगता दोस्तों अगर आपका चेहरा भरा पुरा रहेगा सुडॉल रहेगा गाल आपके भरे रहेंगे भरे पुरे रहेंगे तो आपको किसी भी क्रीम कुछ भी लगाने की जोरत नहीं आपका चेहरा ऐसे ही चमकेगा आपका चेहरा ऐसे ही कांती में लगेगा आपके चेहरे पर चमक रहेगी ओज रहेगी दोस्तों आज के इस वीडियो को आप सभी लोग अंतिम तक देखेगा यह लड़कों के लिए और लड़कों के लिए सभी लोगों के लिए दोस्तों अक्सर पतले दूबले पिछके गाल धसी आके या कमजोरी की निशानी होती है और एक पतला दूबला कमजोर इनसान के ही गाल धसे होते हैं कोई हश्ट पुष्ट मोटा तंदरुस्ट इनसान के गाल पिछके शायद आप लोगों ने नहीं देखा होगा दोस्तों तो चले समयना का वात हुए सिधे नुसके पर आते हैं यहां पर हम जिन चीजों का इस्तमाल करेंगे उसे आपको दूध में डालना है और वो दूध में डालने के बाद फूल जाएंगे और वो आपके पतले दूबले पिछके गालों को फूलाने के लिए बहुत ही जाबा कारगर है दूस्तों अगर आप लोगों ने हमारा चैनल अभी तक समस्क्राइब नहीं किया तो प्लीस सम्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी जानकारियां आप लोगों को मिलती रहे तो दोस्तो सबसे पहले आप एक गलास दूध लें, दूध आपको नॉर्मल लेना है, गर्म करके नहीं लेना है, एक गलास नॉर्मल दूध लें, उसमें आप 4 काजु काजु डालें, 2 अंजीर और 10 किश्मिश के डाने, डालकर छोड़ें, इसे कम से कम 3 घंटे के लिए आप छोड़ दें, दूद को ढखकर रख दें, इन सारीचियों को डाल कर, तीन घंटे के बाद आप इसे पहले निकाल करके खाऊ, खाएं, जब वो फूल जाएंगे उसके बाद आप दूद को उपर से पी लें दिन में सिर्फ एक बार इस नुसके का इस्तमाल करें, रात में आपके पतले दूबले जो पिछ के गाल हैं दसी आके हैं वो भरने लगेंगी और आपका चेहरा खुब्सूरत लागा